ओम नमो भगवते वासुदेवाय। Spiritual manthan चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम श्रीमद् भगवद गीता के छठवें अध्याय के तीसरे और चौथे श्लोकों का वर्णन करेंगे, जो इस प्रकार हैं। आरुरुक्षोर्मुनेर्योगं कर्म कारणमुच्यते, योगारूढ़स्य तस्यैव समः कारणमुच्यते। अर्थात भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि मन को वश में करने की इच्छा वाले मनुष्य को योग की प्राप्ति के लिए कर्म करना कारण होता है और योग को प्राप्त होते होते सभी सांसारिक इच्छाओं का अभाव हो जाना ही कारण होता है। अर्थात जो योग में आरूढ़ होना चाहता है, ऐसे मनुष्य के लिए कर्म ही साधन कहलाता है और योग में सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कार्यकलापों का परित्याग ही साधन कहलाता है। जिन मनुष्यों का मन योग या भक्ति में स्थिर रहता है, ऐसे मनुष्यों का मन सांसारिक इच्छाओं से धीरे धीरे स्वतः ही दूर हो जाता है। यदा हीनेन्द्रियार्थेषु न कर्म स्वानुसज्जते सर्वसंकल्पसन्न्यासी योगारूढ़स्तदोच्यते। अर्थात भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि जब मनुष्य सभी प्रकार की सांसारिक इच्छाओं का परित्याग कर देता है और किसी भी प्रकार के शारीरिक सुख के लिए कोई भी कार्य नहीं करता है और न ही किसी भी फल की इच्छा से किसी भी प्रकार के कार्य में प्रवृत्त होता है, उस समय वह मनुष्य योग में स्थित कहलाता है। अर्थात एक सच्चा योगी वही होता है जो सांसारिक विषय भोगों का पूर्ण रूपेण परित्याग कर दे।